स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो में हमने देखा था कि simultaneous equation को किस तरह सॉल्व किया जाता है। तो आज भी हम एक simultaneous equation solve करेंगे, लेकिन एक special type of simultaneous equation है। अब इसकी स्पेशलिटी क्या है मैं आपको बता देता हूँ। स्पेशलिटी इसकी कि यहाँ पर आप गौर करो कि पहली equation है 15x plus seventeen y is equal to twenty one, equation number one नाम देंगे इसको। और दूसरी equation है 17x plus fifteen y is equal to eleven, इसको हम equation नंबर टू नाम। ओके स्टूडेंट्स, अब यहाँ पर आप गौर करो कि जो x का जो कोफिशिएंट है 15 दूसरी equation के अंदर वो y का कोफिशिएंट है, और पहली equation में जो y का कोफिशिएंट 17 है वो दूसरी equation में x का कोफिशिएंट 17 है। अगर आपको ऐसा नज़र आता है तो ये एक special type of simultaneous equation है और इसको सॉल्व करने का जो मेथड है थोड़ा सा डिफरेंट है, बहुत ही आसान है, लेकिन आपको किस तरह सॉल्व करना है आज हम आपको बताते हैं। तो मैं बता देता हूं कि एक मर्तबा इन दोनों को हम ऐड करेंगे और एक मर्तबा इन दोनों का सब्ट्रैक्शन करेंगे। तो सब में पहले हम मैं लिखता हूं adding equation one and equation two. Okay student, इन दोनों का एडिशन करना है हमें। तो पहली equation है 15x plus seventeen y is equal to twenty one और दूसरी equation है 17x plus fifteen y is equal to eleven. तो इनका हम क्या करेंगे, एडिशन कर देंगे। यहाँ पर मैं एडिशन कर देता हूँ, फाइव प्लस सेवन ट्वेल्व और ये हो जाएगा one plus one thirty two x, ठीक है, सेवनटीन प्लस फिफ्टीन वाई, ये हो गया seven thirty two y is equal to और ये हो जाएगा ट्वेंटी वन प्लस एलेवन यानी कि थर्टी टू। ओके स्टूडेंट, अब यहाँ पर देखिए ये जो equation हमें मिली है thirty two x plus thirty two y is equal to thirty two, इसको हमें थर्टी टू से डिवाइड कर देना है। तो आपको क्या मिलेगा, देखिए thirty two x upon thirty two divide करें थर्टी टू से और thirty two y upon thirty two.
is equal to thirty two upon thirty two. यहाँ पर आप लिख सकते हैं divide both the side by thirty two. तो ये थर्टी टू वन ज़ा थर्टी टू, थर्टी टू वन ज़ा थर्टी टू, ये पूरे कैंसिल हो जाएंगे। आपको क्या मिलेगा, x plus y is equal to one. अब इसको हम equation नंबर थ्री का नाम दें। ओके स्टूडेंट, यहाँ तक क्लियर हो गया। एक मरतबा इन ये simultaneous equation को आप क्या करेंगे, ऐड कर लेंगे। अब, अब मैंने क्या कहा था आपको शुरू में, एक मरतबा ऐड करना और एक मरतबा सब्ट्रैक्ट करना है। अब मैं इनका सब्ट्रैक्शन करता हूँ तो यहाँ पर हो जाएगा, फिर से मैं लिख लेता हूँ equation नंबर वन, फिफ्टीन एक्स, या फिर जो है हम जो है एक सेंटेंस लिखेंगे, सब्ट्रैक्ट equation two from equation one. Okay, तो यहाँ पर equation वन में से equation नंबर टू निकालना है आपको, सब्ट्रैक्ट करना है। तो equation नंबर वन क्या है, fifteen x plus seventeen y is equal to twenty one, और equation नंबर टू है seventeen x plus fifteen y is equal to eleven. Okay student, अब यहाँ पर हम सब्ट्रैक्ट करेंगे। सब्ट्रैक्ट जब हम करते हैं तो एक बात याद रखो स्टूडेंट कि यहाँ पर साइन चेंज हो जाएंगे। ये सेवनटीन प्लस का है तो ये माइनस का हो जाएगा, ये फिफ्टीन प्लस साइन है तो ये माइनस साइन हो जाएगी, इलेवन की भी साइन प्लस है तो ये हो जाएगी माइनस। अब आप क्या करना है, सेवनटीन में से फिफ्टीन माइनस करना है तो आपको मिलेगा माइनस टू एक्स। फिर आप क्या करेंगे, प्लस सेवनटीन में से माइनस फिफ्टीन करेंगे यानी कि plus two y is equal to twenty one में से इलेवन माइनस कर देंगे आप तो आपको मिल जाएगा प्लस टेन। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर माइनस टू एक्स है, यहाँ पर two y is equal to ten मिल गया है, यानी कि ये जो है टू के टेबल से ये डिवाइड हो सकता है। तो आप लिख सकते हैं divide both the sides by two. ठीक है, तो ये हो जाएगा minus two x upon two plus two y upon two is equal to ten upon two. तो ये टू वन ज़ा टू, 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 टू फाइव ज़ा टेन, यानी कि आपको मिल गया minus x plus y is equal to five. इसको हम equation नंबर फोर दे देंगे। ठीक है, एक मिल गया आपको equation number three, x plus y is equal to one, और दूसरा मिल गया आपको equation number four, minus x plus y is equal to five. अब देखना है यहाँ पर ये दोनों equation को मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ। तो पहले मैं लिखूंगा x plus y is equal to क्या मिला था अपने को, वन मिला था, और equation नंबर फोर क्या मिली थी आपको, minus x plus y is equal to five. तो यहाँ पर हो जाएगा minus x plus y is equal to five. अब इन दोनों equation पे आप गौर करो, इनका आप एडिशन करेंगे या सब्ट्रैक्शन करेंगे। तो यहाँ पर अगर मैं इनका एडिशन कर देता हूँ तो ये x वाला जो टर्म है ये ज़ीरो हो जाएगा और y प्लस वाई ये हो जाएगा two y is equal to five plus one हो जाएगा सिक्स, यानी कि आपको equation मिल गई two y is equal to six, then y is equal to six upon two हो गया ये, then y is equal to three. ठीक है, तो y का वैल्यू अपने को थ्री मिल गया। अब आप क्या करना है, y का वैल्यू किसी एक equation में रखो, वन में रखो, टू में रखो, थ्री में रखो या फोर में रखो, चलेगा। तो यहाँ पर हम रखेंगे put y is equal to three in equation three. ठीक है, equation नंबर थ्री देखिए यहाँ पर है, तो ये हो जाएगा x plus y is equal to one. अब y की जगह पर थ्री रखना है मुझे, तो ये हो जाएगा x plus three is equal to one, then x is equal to one, और ये जो थ्री है इक्वल टू साइन के राइट हैंड साइड जाएगा तो ये माइनस थ्री हो जाएगा, then x is equal to minus two. ठीक है स्टूडेंट, अब यहाँ पर x का वैल्यू मिल गया और y का वैल्यू मिल गया, तो जब simultaneous equation को सॉल्व करना है मतलब x और y का वैल्यू मालूम करना है, तो आप लिख सकते, इसका फाइनल आंसर आप लिखेंगे the solution of given simultaneous equation is x is equal to minus 2 and y is equal to 3। हो गया स्टूडेंट, तो ये एक स्पेशल टाइप ऑफ की simultaneous equation थी और जिसको हमने इस तरीके से सॉल्व किया है। Hope you have understood the method. Thank you for watching.